एक बार फिर स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए मजेदार वीडियो के अंदर। दोस्तों आज की वीडियो में फिर से हम आप सभी के लिए लेके आ गए हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। एंड आज का जो क्वेश्चन है वो हमसे ये पूछ रहा है कि ये जो cold climate वाले रीजन होते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ़ गिरती है, तो वहाँ पे जो नदियाँ होती हैं, वहाँ पे जो तालाब होते हैं, यार वो तो पूरी तरीके से बर्फ़ से ढक जाते हैं। तो उसके अंदर, उन नदियों के अंदर जो लिविंग ऑर्गेनिज्म रहते हैं, जो पानी के अंदर जो aquatic animals रहते हैं, वो अपना सर्वाइवल कैसे करते हैं, वो अपना गुजारा कैसे करते हैं उस पानी के अंदर। क्योंकि ऊपर बर्फ़ लग चुकी है और बर्फ़ लग चुकी है तो पूरा का पूरा पानी अगर बर्फ़ बन चुका है तो पूरे के पूरे पानी बर्फ़ बन जाने के बाद वो aquatic organism जो होते हैं वो कैसे अपना सर्वाइवल करते हैं, वो कैसे अपना गुजारा करते हैं। आप लोगों ने डोरेमोन वाली कहानी तो देखी होगी जिसके अंदर डोरेमोन नोबिता जाते हैं अटलांटिक पे और वहां पे वो लोग फिशिंग करते हैं। पहले वो लोग बर्फ़ को तोड़ेंगे, बर्फ़ तोड़ने के बाद फिशिंग रॉड डाल देते हैं और वहां पे अंदर से उन लोग को पता नहीं कहां से एक मछली मिल जाती है जाल में फंसी हुई। तो कैसे मतलब ये सब चीज़ें कैसे होती हैं, तो चलिए आज के लेक्चर में हम लोग जानते हैं, समझते हैं और बात करते हैं कि ये जो सारी चीज़ें हो रही हैं ये कैसे हो रही हैं। तो आइए यहाँ पे अब देखते हैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन कि इस क्वेश्चन के सोल्यूशन में हम लोग यहाँ पे क्या कुछ लिख सकते हैं। अब यहाँ पे आप लोगों को सबसे पहले ये जानना चाहिए कि ये जो कोल्ड कंट्रियाँ होती हैं जहाँ पे बहुत ठंडी पड़ती है, इनके यहाँ पे जब winter आता है यानी कि जब ठंडी का मौसम आता है तो उस समय पे जो टेम्परेचर होता है आपको मालूम नहीं होगा, आपको विश्वास नहीं होगा, वो टेम्परेचर जीरो से भी नीचे चले जाता है। और जीरो एक ऐसा टेम्परेचर है, अगर हम जीरो से नीचे जाएंगे तो हमारा जो लिक्विड water होगा वो कन्वर्ट हो जाएगा आइस water में। और तो यहाँ पे आप लोगों ने ये समझ लिया कि जैसे जैसे हमारे एयर का टेम्परेचर कम होगा यानी कि लो होगा, वैसे वैसे हमारा जो मॉलिक्यूल होगा, हमारा जो water के मॉलिक्यूल होंगे, ये एक दूसरे के और ज़्यादा करीब आएंगे और एक दूसरे से चिपकने की कोशिश करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक कमाल की बात सुनिए, यहाँ पे कमाल की बात यह है कि पानी जैसे जैसे बिलो टेम्परेचर हो रहा है यानी कि उसका टेम्परेचर कम हो रहा है, अब जैसे ही वो चार डिग्री पे पहुंचता है और चार डिग्री से वो और कम होना है क्योंकि उसे जीरो पहुंचना है, तो जैसे जैसे हमारा जो टेम्परेचर होता है पानी का वो जैसे जैसे चार डिग्री सेल्सियस पहुंचता है वैसे ही हमारा जो पानी होता है वो अपना anomalous behaviour यानी कि कुछ विचित्र सा बिहेवियर जो होता है उसे रिप्रेजेंट करता है, उसे शोकेस करता है। तो जैसे जैसे पानी का टेम्परेचर चार डिग्री से बिलो आएगा यानी कि चार डिग्री से कम होगा, तो रूल के हिसाब से क्या होना चाहिए, रूल के हिसाब से हमारे water के सभी मॉलिक्यूल क्या करना चाहिए, आपस में जुड़ना चाहिए, आपस में मिलना चाहिए और एक दूसरे के और ज़्यादा करीब आना चाहिए। लेकिन यार करीब आने की भी एक लिमिट होती है, एक सीमा होती है, तो उससे ज़्यादा और करीब आएंगे तो यहाँ पे लोग कुछ और समझेंगे। तो कहने का मतलब यहाँ पे यह है कि ऐसी जगह जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ती है, जहाँ पे बर्फबारी गिरती है, वहाँ पे जो नदियाँ होती हैं, नदियों का जो आउटर मोस्ट लेयर होता है जो कि हमारे सराउंडिंग से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होता है, बहुत ज़्यादा बर्फ़ के गिरने से, बहुत ज़्यादा ठंडी के होने से ऊपर वाले लेयर के सारे मॉलिक्यूल एक दूसरे के करीब आ जाते हैं, चिपक जाते हैं और वो लोग वहाँ पे आइस बना देते हैं। एंड आप लोगों को यहाँ पे एक बात मालूम होगा कि ये जो हमारा आइस होता है, जो हमारा बर्फ़ होता है, ये हीट का और इलेक्ट्रिसिटी का बहुत ही बैड कंडक्टर होता है, इसके अंदर से हीट और इलेक्ट्रिक करंट पास होने वाला नहीं है आइस में से। और इसीलिए जो हमारा आइस होगा, आइस का जो अपर लेयर होगा वो एज इट इज़ बना रहेगा। एज इट इज़ बोले तो वो पूरी तरीके से बर्फ़ से ढक जाएगा, लेकिन अंदर का जो पानी होगा वो एज ही बना रहेगा, क्योंकि बाहर से सराउंडिंग से ये जो हीट है वो अंदर एंटर करने देगी नहीं। और यही कारण है कि जो aquatic एनिमल होते हैं, जो पानी में रहने वाले जानवर होते हैं, वो टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस के नीचे जाने के बाद भी अपना सर्वाइवल करते हैं, अपना गुजारा करते हैं, अपना जीवन यापन करते हैं। इसे ही हम लोग कहते हैं पानी का anomalous behaviour, यानी कि पानी का अपना कुछ अलग सा, कुछ विचित्र सा बिहेवियर, इसे ही कहते हैं हम लोग anomalous behaviour of water. I hope guys आप लोग को क्वेश्चन का आंसर समझ में आया है अच्छे से। और अगर आप लोग को क्वेश्चन के आंसर को समझने में कोई प्रॉब्लम है, कोई तकलीफ है, कोई परेशानी है, तो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइए। आपके सभी सवालों के जवाब हम शीघ्र अतिशीघ्र देने की कोशिश करेंगे। एंड इसके आगे के टॉपिक, इसके आगे के कंटेंट के साथ में हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। एंड अगर आप लोग को हमारी वीडियो से कुछ वैल्यू सीखने मिली है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करो। And as usual thank you for watching. जय हिंद।